मिनी बाइक, उसका नाम कुशल है, नई नई शादी होने से उसके ससुर जी ने उसे एक नया छोटा बाइक खरीद कर दिया, कुशल जब वो बाइक लेकर गाउं की गलियों में घुमता तो देखने वाली लोग बहुत हस्ते थे उस शाम कुशल अपनी पत्नी से, अरे सुनो न, तेरे पिता जी के दिये बाइक को जब गाउं में लेकर जाता हूं तो सब हसते हैं मेरे उपर कहा, पत्नी, सब जलते हैं जी, आप उस पर ध्यान मत दीजिये, वो मेरे पिता जी ने बड़े प्यार से आपको दिया है जी, कहकर चली गई कुशल क्या करना है कुछ समझ नहीं पाया, और उस मिनी बाइक से किसी भी तरह छुटकारा पाने की ठान लिया एक दिन, कुशल जान मूच कर उस बाइक को एक जगा पर छोड़ कर घर आकर अयो, मेरी बाइक गई यू चिलाने लगा, वो बाते सुनकर उसकी पत्नी, ओ जी, आप फिकर मत कीजिये, वो बाइक कही नहीं जाएगी चलो, हम पुली स्टेशन में कंप्लेन दे कर आते हैं, बूली, कुशल अरे, वो सब क्यों, और वैसे भी मैं पुली स्टेशन गूमते हुए नहीं बैठ सकता कहा, इतने में एक आदमी वहाँ आकर कुशाल जी, ओ कुशाल जी पुकानने लगा कुशल और उसकी पत्नी बाहर आकर देखते ही वो कहते हुए उसकी गाड़ी सौंपी पत्नी, क्यों जी, देखा, हमारी गाड़ी कहीं नहीं जा सकती हमारे पास ही लोट आई कहकर उस आदमी से बहुत शुक्रिया आपका जी, बुली कुशल का चहरे का रंग बदल गया अगले दिन कुशल जब पेपर पढ़ रहा था गांदी नगर में हुई बाइक की चोरी अब तक नहीं पकड़ा गया चोर, यूं पढ़ा येस, अब मैं अपनी मिनी बाइक को गांदी नगर में छोड़ दिया ऐसे कुछ करो न, कहकर हाथ जोड कर वहां से चला गया जैसे सोचा था, वैसे ही कुशल की गाड़ी चोरी हो गई ये बात जानकर कुशल कहते हुए नाचने लगा सबको मिठाए बाटा, कुछ दिन बाद एक आदमी कुशल के पास आकर कहते हुए कुशल के आगे हाथ जोड कर चला गया उस राथ कुशल जितनी भी कोशिश करू, ये बाइक से चुटका रही नहीं मिल रहा है कल इसे किसी भी तरह नदी में डुबा देना होगा सोच कर अगले दिन गाड़ी को नदी में छोड़ दिया हम्, अब ये बाइक फिर खब नहीं दिखेगी सोचते ही पानी से उसकी बाइक उपर आते देखकर वो चक्खित रह गया ये कैसे हो सकता है, कभी किसी ने बाइक को तैरते हुए देखा है क्या यूँ सोचते सोचते करीब जाकर जब गौर किया तो उसने देखा कि मगरमच उससे नदी के किनारे लाकर छोड़ दिया कुशिल मैं भले जितनी भी कोशिश करूँ बाइक से छुटकर आपाने की वो मेरे पास ही घूमकर आ जाती है शशुर जी, पता नहीं आपने इसे किस प्यार से खरीदा ये मुज जूरी नहीं ये